आप देख रहे हैं Alpha Defense. Alpha Defense Hindi में आपका स्वागत है। आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Social Media पर, Facebook, Instagram, Twitter और इंग्लिश व्यूअर्स हमें ज्वाइन कर सकते हैं Alpha Defense English पर। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट यानी कि AMCA के बारे में और समझने की कोशिश करेंगे कि जो लेटेस्ट न्यूज़ आ रही है कि advance medium combat aircraft AMCA जल्द बनाया जाएगा और इस न्यूज़ के तहत साल 2024-25 में advance medium combat aircraft AMCA का प्रोटोटाइप डेवलप कर लिया जाएगा। इस वीडियो को हम लोग दो हिस्सों में बांटेंगे। पहले हिस्से में हम लोग इस न्यूज़ को एनालाइज करेंगे और दूसरे हिस्से में हम लोग बात करेंगे क्या पॉसिबिलिटी है advance medium combat aircraft AMCA की टाइमलाइन चेंज करने की। इस रिपोर्ट को अगर एनालाइज किया जाए तो इसमें सबसे पहली बात जो कही गई है वो है कि Indian air force, aeronautical development agency और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड तीनों साथ में मिलकर काफी तेजी से AMCA के ऊपर काम कर रहे हैं और इस एयरक्राफ्ट की डिजाइन फाइनलाइज हो चुकी है। ये एक मॉड्यूलर डिजाइन होगी और ये सिंगल सीट फाइटर जेट होगा। इस रिपोर्ट में आगे बात की जाती है कि एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को लेकर एयर चीफ मार्शल ने कहा है कि इसकी छह स्क्वाड्रन्स इंडक्ट की जाएंगी। यहाँ पहली चीज, एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को H A L A D A के साथ साथ एक प्राइवेट कंपनी मिलकर एक जॉइंट वेंचर के तहत बनाएगी। और दूसरी चीज, पिछले कुछ महीनों से एयर चीफ मार्शल ने पब्लिक में AMCA के बारे में बात नहीं की है। उन्होंने जब लास्ट टाइम AMCA के बारे में बात की थी तो वो मई में की थी और तब उन्होंने कहा था कि इंडियन एयरफोर्स शुरुआत में 100 AMCA खरीदेगी और तकरीबन 200 लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस के अलग-अलग तरीके के वेरिएंट्स भारतीय वायुसेना अपने बेड़े में शामिल करेगी। इस रिपोर्ट में आगे बात की जाती है advance medium combat aircraft AMCA की टाइमलाइन को लेकर। इस रिपोर्ट के अनुसार advance medium combat aircraft AMCA का पहला प्रोटोटाइप साल 2024-25 में आ जाएगा और अगले पाँच साल में ये अपनी पूरी टेस्टिंग कंप्लीट करके प्रोडक्शन में चला जाएगा, यानी कि साल 2029 तक एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट भारतीय वायुसेना के बेड़े में शामिल होने लगेगा और साल 2036 से इस एयरक्राफ्ट का अगला वर्जन यानी कि advance medium combat aircraft mark two भारतीय वायुसेना को मिलना शुरू हो जाएगा। आगे इस रिपोर्ट में इस एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को लेकर तीन और इम्पोर्टेंट बातें कही गई हैं। पहली, इसके इंजन को लेकर, जिसके ऊपर हम लोग पहले बात कर चुके हैं कि रोल्स रॉयस और डीआरडीओ मिलकर इस एयरक्राफ्ट के लिए इंजन बनाने वाले हैं।
दूसरी चीज, इसके रेडार को लेकर इस एयरक्राफ्ट में active electronically scanned array radar होगा और इस रेडार को लेकर डीआरडीओ काम कर रहा है। ये रेडार उत्तम ऐसा रेडार होगा जिसको फ्लाइंग टेस्ट बेड पर टेस्ट किया जा रहा है। और तीसरा पॉइंट है Astra air to air missile को लेकर। इस रिपोर्ट के अनुसार Astra air to air missile की लेंथ थोड़ी ज्यादा है और इसके वजह से ये missile advance medium combat aircraft AMCA के इंटरनल वेपन्स बे में नहीं आएगी। वर्ल्ड के ज्यादातर एयर टू एयर मिसाइल जैसे कि एमरैम, आर सेवेंटी सेवन और अस्त्र 3.6 मीटर लंबी होती हैं और जो लेटेस्ट मिसाइल आ रही हैं जैसे कि मीटियोर, ये पुरानी मिसाइल से थोड़ी लंबी है। मीटियोर 3.7 मीटर की है। ऐसे में एमका का इंटरनल वेपन्स बे अगर इन मिसाइल्स के लिए छोटा होगा तो ये एक बहुत बड़ी परेशानी है। वैसे आमतौर पर ज्यादातर रिपोर्ट्स सोर्स को कोट करती हैं और ऐसा ही इस रिपोर्ट में भी है, इसलिए मैं ये रिपोर्ट एक पैकेट सॉल्ट के साथ ले रहा हूं। आइए अब बात करते हैं इसकी टाइमलाइन को लेकर। शुरुआत से एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की जो टाइमिंग बताई जा रही थी उसके हिसाब से साल 2025 तक इसका प्रोटोटाइप बन जाना था और तकरीबन 5 साल की टेस्टिंग के बाद में ये फाइटर जेट साल 2030 में प्रोडक्शन में चला जाना था, जहां से तकरीबन एक साल के बाद ये फाइटर जेट्स भारतीय वायुसेना की एक्टिव ड्यूटी में शामिल होने लगते। एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को लेकर ज्यादातर कंपोनेंट्स पहले से तैयार हैं और आमतौर पर जब एक फाइटर जेट का प्रोटोटाइप बनाया जाता है तो इसमें तकरीबन 2 साल लगते हैं। साल 2020 तो चाइना वायरस की भेंट चढ़ चुका है और अगर आप साल 2021 से joint venture company, design transfer, vendor selection, tendering process ये सारे काम करना शुरू करते हैं तो साल 2022 से आप इस एयरक्राफ्ट के प्रोटोटाइप को लेकर मेटल कटिंग शुरू कर सकते हैं और अगले 2 साल में इसका प्रोटोटाइप बनकर तैयार हो सकता है। क्योंकि ये एयरक्राफ्ट के प्रोटोटाइप जनरल इलेक्ट्रिक के engine G E F four one four के ऊपर बेस्ड होंगे, इस वजह से इसके प्रोटोटाइप में बहुत ज्यादा समय नहीं लगना चाहिए। और ये जो टाइमलाइन प्रॉमिस की जा रही है साल 2024 वाली, ये आसानी से मीट की जा सकती है। लेकिन ये जो नए कॉन्सेप्ट के ऊपर बात की जा रही है, यानी कि advance medium combat aircraft mark 1 और एमका मार्क 2, इसकी कोई भी ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है। फिलहाल के लिए जो एक एयरक्राफ्ट प्लान्ड है वो है एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट। इसका मार्क 1 और 2 अभी तक ऑफिशियली कंफर्म नहीं किया गया है। जो लोग एमका के मार्क 1 और मार्क 2 के बारे में बात कर रहे हैं वो लोग directly Korean fifth generation aircraft K F X से पैरेलल ड्रॉ कर रहे हैं। के एफ एक्स में दो वेरिएंट होंगे, मार्क 1 और मार्क 2। मार्क 1 में इंटरनल वेपन्स बे नहीं है और मार्क 2 में इंटरनल वेपन्स बे होगा। ये टाइमलाइन को एक्सपेडाइट करने का बहुत ही बेहतरीन तरीका है, लेकिन फिलहाल इस तरीके को एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के ऊपर अप्लाई नहीं किया जा रहा है। ऑफिशियली इस चीज़ की कोई पुष्टि नहीं है कि एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की एक और वर्जन बनाई जाएगी जो एमका मार्क 2 होगी।
आपको क्या लगता है, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। आगे आप कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और अगर नहीं पसंद आया तो बताइए हमें कमेंट सेक्शन में आखिर क्यों। देखते रहिए Alpha Defense. धन्यवाद। जय हिंद।